Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके बच्चों। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी वो है हमारा रसीला फ्रूट। ठीक है, आज हम सीखेंगे कि बेसिकली ये फ्रूट क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कैसे डेवलप होता है। लास्ट क्लास में मैंने आपको सीड सिखाया था, ठीक है, और मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि सीड की कहानी वो समझ में आ गई होगी। सीड वाला जो पार्ट मैंने आपको पढ़ाया है वो ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों बच्चों के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो हालांकि बारहवीं के लेक्चर्स अपलोड होंगे वो मैंने देखे नहीं है, पर अगर कोई बच्चा बारहवीं का भी देख रहा है तो उसके लिए भी एसेंशियल है, ठीक है, तो वो भी देख सकता है। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या सीखा? लास्ट क्लास में हम लोगों ने सीखा था कि जो मैच्योर ओव्यूल्स होते हैं उन्हीं को हम सीड कहते हैं। अब ये मैच्योर ओव्यूल क्या होता है? Mature ovule is a zygote. अब ये जाइगोट कहाँ होता है, ये ओव्यूल कहाँ होता है? ओव्यूल होता है ओवरी के अंदर, ठीक है। जाइगोट कैसे बना था? मैंने आपको सिखाया था कि पहले हमारा जो ओव्यूल होते हैं, या हम ऐसा कह सकते हैं कि हमारे ओवरी में जो ओव्यूल होते हैं उसके अंदर पूरा न्यूसेलस भरा हुआ होता है। न्यूसेलस क्या होता है? Nucellus is a tissue which is made up of diploid type of cell. ये मैंने आपको कल पढ़ाया था कि ओवरी के अंदर होता है ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर भरे होते हैं टिश्यूज, इस टिश्यू को हम कहते हैं न्यूसेलस। न्यूसेलस की जो सारी सेल्स होती हैं वो होती हैं डिप्लॉइड सेल, ठीक है। जब ओव्यूल को फर्टिलाइजेशन करना है या ओव्यूल को मैच्योर होना है तो ये जो डिप्लॉइड टाइप की सेल्स होती हैं ये सारी नष्ट हो जाती हैं। इसमें एक सेल जो होती है वो बोलती है कि नहीं, मुझे माँ बनना है, मुझे प्रेग्नेंट होना है, मुझे जीवन का ये सुख चाहिए, तो उसमें एक सेल बच जाती है, ठीक है। अब ये जो एक सेल है इसमें होगा मियोसिस, ठीक है। ये जो एक सेल बनी है इसे हम कहते हैं megaspore mother cell, egg mother cell, कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। अब इस डिप्लॉइड न्यूसेलस की सेल में बाकी सारी सेल्स तो मर गई हैं, अब ये जो, जो डिप्लॉइड सेल एक बची हुई है इसमें होगा मियोसिस। मियोसिस के बाद ये जो एग मदर सेल है बच्चों, ये चार सेल बनाएगी, पर आपको भी पता है, मैंने सिखाया पढ़ाया समझाया आपको कि मियोसिस करने के बाद जो डिप्लॉइड सेल होती हैं वो चार बनती हैं और चारों कैसी होती हैं? हेप्लॉइड। समझ में आई बात? Meiosis is a reductional division, पढ़ा है हम लोगों ने, इसमें क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है। उसके बाद चार जो हेप्लॉइड सेल बनी उसमें तीन नष्ट हो जाती है, एक बचती है। अब ये एक जो है इसमें क्या होता है, इसमें होता है रिपीटेड माइटोसिस। रिपीटेड माइटोसिस कितने बार होता है मेरे प्यारे बच्चों? तीन बार होता है। पर नॉर्मली जब हम सेल डिवीजन करते हैं मेरे लाल, तो हम पहले न्यूक्लियस डिवाइड करते हैं और जस्ट तुरंत साइमल्टेनियसली सेल डिवाइड कर देते हैं, दो नई सेल बन जाती हैं। पर कहानी ऐसी है कि यहाँ पर जो एक सेल डिवाइड कर रही है उसमें सिर्फ न्यूक्लियस डिवाइड करता है, कभी भी पूरी सेल लगा मतलब तुरंत नहीं बन जाती। तो एक सेल जो है अपना न्यूक्लियस डिवाइड करती रहेगी और आठ न्यूक्लियस स्ट्रक्चर बनाएगी एक सेल के अंदर। ये जो इनलार्ज सेल आपको देख रहे हो it is called as embryo sac, जिसके अंदर आठ न्यूक्लियस पाए जा रहे हैं। थोड़े समय के बाद ये जो आठ न्यूक्लियस सेल, ये जो आठ न्यूक्लियस होते हैं ये अपने चारों तरफ वॉल बना लेते हैं, सेल मेम्ब्रेन बना लेते हैं और ये सेल स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं। पर अभी भी एक ही सेल के अंदर सारी सेल पाई जा रही हैं। The one sac is called as, जिसके अंदर आठों सेल पाई जा रही हैं, this is called as embryo sac. ठीक है, अब ये आठों सेल जो है ये अलग अलग पोजीशन पे अरेंज हो जाती हैं। ठीक है, नीचे की ओर जो अरेंज होगा, देखो हमेशा याद रखो माइक्रोपाइलर एंड, जहां पर ओव्यूल ओपन होता है वहां पर हमेशा कौन सी सेल होती है, वहां पर सिनर्जिड और एग सेल होती हैं, और चलाजल एंड जो ऑपोजिट एंड होता है उस पर एंटीपोडल सेल्स होती हैं। तो सिनर्जिड पर होता है फिलीफॉर्म अपैरेटस, जो हमेशा पोलन ग्रेन को बुलाता है कि तुम हमारे पास आ जाओ और जो है हमारे पास ही आओ। ठीक है, और नीचे की ओर होती है एंटीपोडल सेल और बीच में एक सेल होती है जिसके अंदर दो न्यूक्लियस होता है, which is called as polar cell या पोलर न्यूक्लियाई। अब स्टिग्मा के ऊपर पोलन ग्रेन गिरते हैं और पोलन ट्यूब डेवलप करते हैं। दो पोलन ग्रेन अंदर की ओर आते हैं पोलन ट्यूब से, एक पोलन ग्रेन का न्यूक्लियस फ्यूज करता है एग सेल के साथ। एग सेल कैसा स्ट्रक्चर है? हेप्लॉइड स्ट्रक्चर है, और पोलन ग्रेन भी कैसा स्ट्रक्चर है? हेप्लॉइड स्ट्रक्चर। दोनों के बीच में हुआ संयुग्मन, फर्टिलाइजेशन, और इन्होंने एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनाया which is called as zygote. ठीक है, जाइगोट बन गया। ठीक है, अब आपसे ये भी मैंने पढ़ाया था कि जो पोलन ट्यूब एंट्री लेती है वो सिनर्जिड से एंट्री लेती है और सिनर्जिड को नष्ट कर डालती है। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया कि we have two pollen grains in one pollen tube. तो एक का क्या हुआ, एक जो सेंटर पर पोलर सेल थी जिसे हम पोलर न्यूक्लियाई कह रहे थे, एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस था, तो एक सेल के अंदर कैसे स्ट्रक्चर है, टू एन स्ट्रक्चर है, तो पोलन ग्रेन का एक न्यूक्लियस उस टू एन स्ट्रक्चर के साथ फ्यूज कर जाएगा तो थ्री एन स्ट्रक्चर बनेगा which is called as endosperm. Endosperm और जाइगोट बन गया है। अब जाइगोट डिवाइड होगा, पर मेरे लाल मेरे बच्चों जाइगोट को डिवाइड करने के लिए इनॉर्मस एनर्जी चाहिए, तो who will give the energy मेरे लाल? The endosperm. हम लोगों ने बनाया है polar nuclei, sorry polar nuclei और पोलन ग्रेन को फ्यूज करके हमने एक ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनाया था। पोलर न्यूक्लियाई, उसमें एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस है, तो इसका मतलब क्या है, दो न्यूक्लियस मतलब दो सेट ऑफ क्रोमोसोम है, मतलब वो डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है, और एक हैप्लॉइड स्ट्रक्चर क्या है, पोलन ग्रेन। दोनों के बीच में जब मिलाप हुआ तो ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनेगा कि नहीं बनेगा, और इस ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर को हमने क्या कहा था, एंडोस्पर्म। अब जो बच्चा आज की क्लास में अटेंड कर रहा है, उसने आखिरी क्लास नहीं लगाई, वो बड़ा ही कंफ्यूज होगा, हाय हाय ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो बेटा लास्ट क्लास में सीड पढ़ाया है मैंने, वो जाके देखोगे ना तो अभी जो इतनी बकवासें कर रही हूँ वो क्या है वो समझ में आएगा। और एक्चुअली मैंने सारी चीज़ें क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि मुझे एक वहाँ पर कमेंट था कि मैम एक बार रिवाइज करवा देना। अब रिवाइज करवाने का टाइम तो मेरे पास नहीं है, अब ओरली ही थोड़ा बहुत रिवाइज करवा देती हूँ, ठीक है। तो ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर बना जिसे हम कहते हैं एंडोस्पर्म। अब ये जो एंडोस्पर्म है इसका काम होता है डेवलपिंग जाइगोट को। जाइगोट बन चुका है हमारा, अब जाइगोट डिवाइड होगा क्योंकि उसी जाइगोट को सीड बनाना है भैया, तो अब कैसे बनाओगे बताओ मुझे, तो उसको न्यूट्रिशन चाहिए। तो एंडोस्पर्म जो होता है वो सब न्यूट्रिशन व्यूट्रिशन स्टोर करके रखता है, जाइगोट डिवाइड होता जाता है और सारा न्यूट्रिशन यूज करता जाता है। डन हो गया। अब समझना मेरी बात को। There are two types of seed, one is a dicot seed, one is a monocot seed. Dicot seed में एंडोस्पर्म का जो न्यूक्लियर जो न्यूट्रिशन होता है वो उनकी लीफ लाइक स्ट्रक्चर में स्टोर हो जाता है, जिसको आप कहते हैं कॉटिलिडन, ठीक है, जिसको आप खाते हो। जब आप चना खोलते हो तो उसमें जो मोटे मोटे पी खोलते, जो मोटे मोटे दो ऐसे बराबर भागों में टूटते, they are cotyledon. Cotyledon contain stored energy, जैसे जर्मिनेट करना है, प्लांट बनाना है, मिट्टी के अंदर रहना है, डब्बे के अंदर रहना है, तो उनको जीवित रहने के लिए एनर्जी चाहिए। तो कॉटिलिडन के पास इतनी एनर्जी होती है कि वो डेवलपिंग या नॉन डेवलपिंग सीड को भी एनर्जी दे सकते हैं, ठीक है। तो डाइकॉट स्टेम में, डाइकॉट सीड में एंडोस्पर्म नहीं होता क्योंकि सारा एंडोस्पर्म का जो न्यूट्रिशन होता है वो उसकी दो कॉटिलिडन ने यूज कर लिया है, ठीक है। फिर उसका जो सेंट्रल एक्सिस होता है जिससे दो सीड जुड़े रहते हैं, इसको कहते हैं एम्ब्रियोनल एक्सिस। उसका ऊपर वाला पार्ट होता है प्लूम्यूल, नीचे वाला पार्ट होता है रेडिकल। डन, इतनी बात हो गई। जब दो डाइकॉट डाइकॉट सीड में जब दोनों कॉटिलिडन जहां पर जुड़ते हैं, ठीक है, वहां पर एक छेद होता है which is called as micropylar end, जहां से हवा पानी का ट्रांसफर होता है। यहीं पर अगर हम ऑपोजिटली बात करें मोनोकॉट सीड की, तो मोनोकॉट सीड में एक ही कॉटिलिडन, वो भी इतना पतला, which is called as scutellum, ठीक है, बहुत ही पतला, तो न्यूट्रिशन को ज्यादा स्टोर करने की जरूरत नहीं, तो उनका एंडोस्पर्म बहुत बड़ा होता है। तो मोनोकॉट सीड में आप जो चीज खाते हो वो उसका कॉटिलिडन नहीं, वो उसका एंडोस्पर्म है। ज्यादा जानकारी के लिए आपको लास्ट वाला वीडियो देखना पड़ेगा। लास्ट क्लास में मैंने आपको एक चीज, ये सारी चीजें समझाई थी। जो चीज बची हुई है वो है पेरिस्पर्म, जो मैं आज आपको बताऊंगी। So let's start with the fruit, ठीक है। बहुत ही रसीले फ्रूट होते हैं। नाउ समझते हैं कि फ्रूट क्या होता है। आइए आ जाइए, ला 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 ला। चलिए फ्रूट देखते हैं बच्चों, क्या है फ्रूट। आइए शुरू करते हैं। तो हम लोगों ने सीखा कि जो सीड होता है, सपोज that कि अंदर सीड हो गया, ठीक है, सीड के ऐसे बनाते हो ना, टिक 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 टिक, ऐसा नहीं बनाते। चलो देखो क्या होता है, हम लोगों ने ऐसा ओव्यूल बनाया था, ठीक है, ओके, हम लोगों ने ऐसा ओवरी बनाई थी, नॉट ओव्यूल नहीं, ovary. Done, this is the ovary, isn't it? ये हम लोगों ने बनाया था ओवरी।
ठीक है। और इस ओवरी के अंदर हमने बनाए थे ओव्यूल्स, ऐसे बना लेते ओव्यूल, ठीक है, ठीक है। अभी मैं सिर्फ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन बता रही हूँ, ठीक है, डन हो गया। तो ये जो मैच्योर ओव्यूल है, ये जो मैच्योर ओव्यूल है ना बच्चों, इन मैच्योर ओव्यूल को मैं कहती है सीड। क्या कहती हूँ मैं? सीड। और ओव्यूल मैच्योर होगा मेरे बच्चों तो भैया ऐसा है कि भैया ये भी तो डेवलप होगा, फ्लैशी होगा, फ्लैशी हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि किस टाइप का फ्रूट है। तो भैया ओव्यूल मैच्योर हुआ तो ओवरी की वॉल भी मैच्योर हुई और पल्पी हो गई। ये वाली जो मैं बना रही हूँ ये पल्पी दिखाई दे रही है आपको, ठीक है, okay, done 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 done, ठीक है। So this is the wall of ovary, wall of ovary. और वॉल ऑफ ओवरी का नाम, नाम क्या होता है बच्चों, ध्यान से देखना। वॉल ऑफ ओवरी का नाम होता है पेरिकार्प, जो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, पेरिकार्प, ठीक है। और इसे ही हम कहते हैं फ्रूट, इसे ही हम क्या कहते हैं, fruit. So what is the difference between fruit and seed? The ovule is the seed and the ovary wall is the fruit, ठीक है, डन। सो मैं ये कह सकती हूँ कि ओवरी की वॉल को, ओवरी वॉल को मैं क्या कहती हूँ बच्चों, ओवरी वॉल को मैडम हम कहते हैं पेरिकार्प। तो फ्रूट वॉल को क्या कहूँ बच्चों मैं, वो भी पेरिकार्प, समझे? तो फ्रूट की वॉल क्या हो गई बच्चों, फ्रूट की वॉल क्या हो गई बताइए, फ्रूट वॉल भी क्या हो गई, पेरिकार्प। अब अगर आपसे बोले डेफिनेशन लिखो फ्रूट की, डेफिनेशन लिखो तो क्या लिखोगे बच्चों बताओ? Mature ripened, mature ripened ovary is called fruit. समझे आप क्या बोला मैंने? जो पकी हुई ओवरी है, पकी हुई है नहीं है, राइपेंड ओवरी को जो पक गई है, मैच्योर हो गई, उसे हम फ्रूट कहते हैं। डन, समझ में आई बात? ओवरी की वॉल को भी हम पेरिकार्प कहते हैं और जब वो मैच्योर हो गई तो उसका नाम थोड़ी बदल जाएगा, वो भी पेरिकार्प ही है। डन हो गया, समझ में आ गया। So fruit is the outer wall, seed is the inner part. Done हो गया, सीड एंड फ्रूट में डिफरेंस समझ में आया आपको। आगे बढ़े हम लोग। नाउ बच्चों अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ फ्रूट की, ठीक है। देखिए क्या बोला मैंने, देखिए types of fruit, there are two types of classification, आज हम सारे की बात करेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ फ्रूट में पहले क्लासिफिकेशन में बात करते हैं आ, हम लोग जो पार्ट इन्वॉल्व होता है उसके आधार पर। सबसे पहला फ्रूट होता है सिंपल फ्रूट, ठीक है। कौन सा फ्रूट होता है? सिंपल फ्रूट, ठीक है। एक होता है आपका फॉल्स फ्रूट, सिंपल फ्रूट नहीं, सिंपल फ्रूट नहीं, ट्रू फ्रूट ऐसा लिखते हैं। एक होता है ट्रू फ्रूट, सिंपल फ्रूट का दूसरा क्लासिफिकेशन होगा। एक होता है ट्रू फ्रूट, एक होता है फॉल्स फ्रूट, ठीक है, और एक होता है पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। समझ में आई आपको बात, मैंने क्या बोला? पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। अब बच्चों मेरी बात ध्यान से समझना जो मैं बोल रही हूँ। देखिए, fruit is a ripened ovary, पकी हुई ओवरी को हम कहते हैं फ्रूट, ठीक है। अब फ्रूट तीन प्रकार का हो सकता है, ट्रू फ्रूट, फॉल्स फ्रूट और पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। एक और क्लासिफिकेशन है simple, aggregate and composite fruit, वो पढ़ाऊंगे अभी मैं। फिलहाल देखो टाइप ऑफ फ्रूट तीन प्रकार के, simple, true fruit, false fruit और पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, ठीक है। आ जाइए यहाँ पे डिस्कस करते हैं एक एक करके हम लोग। ट्रू फ्रूट, ठीक है, ध्यान से देखो ट्रू फ्रूट कौन से फ्रूट होते हैं, ध्यान से देखो। ये हो गया थैलेमस, ठीक है, so so this is our thalamus, done. ये क्या हो गया अपना थैलेमस, और थैलेमस के ऊपर लगी हुई है ओवरी, डन। थैलेमस के ऊपर क्या लगी हुई है? ओवरी, ठीक है। अब अगर ये ओवरी फ्रूट बनाए, if ovary makes the fruit, ठीक है, अगर ओवरी बनाए फ्रूट, इसमें कोई और पार्ट इन्वॉल्व ना हो, ovary makes fruit, then this is called as true fruit, this is called as true fruit. बस आई बात समझ में, क्या बोला मैंने? ट्रू फ्रूट कौन से फ्रूट होते हैं? ट्रू फ्रूट वो फ्रूट होते हैं जिसमें ओवरी बनाती फ्रूट, कोई और पार्ट इन्वॉल्व नहीं होते, they are true fruit, fruit कहते हैं इनको हम, ठीक है। फॉल्स फ्रूट क्या होते हैं? इसमें कहानी है लपेटो, लपेटो कैसे लपेटो, क्या लपेटो, ध्यान समझो। अब भैया ऐसा है कि ये तो ओवरी है ही जो कि फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व होगी, ये ओवरी है जो फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व होगी, पर कभी-कभी इनके नीचे पाया जाने वाला थैलेमस भी फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व हो जाता है। क्या समझा कि ये जो ओवरी की वॉल है ये तो फ्रूट बनाएगी, पर कभी-कभी ये जो थैलेमस आप देख रहे हो ना, ये भी इन्वॉल्व होता है फ्रूट बनाने में। तो what is the false fruit, यहाँ पे लिखूं क्या मैं फॉल्स फ्रूट के बारे में थोड़ा सा। फॉल्स फ्रूट क्या होता है मेरे बच्चों? फॉल्स फ्रूट का मतलब ये होता है कि in the fruit formation there are different kinds of part involved in the fruit formation. समझ में आई बात? During the process of fruit formation there are involvement of different parts, ठीक है, ये समझ में आ गई बात। तो जिसमें कौन-कौन पार्ट लेता है, ओवरी पार्ट लेती है, प्लस फ्रूट बनाने में अदर पार्ट्स भी भाग ले सकते हैं, ठीक है। ट्रू फ्रूट में क्या था कि भैया सिर्फ ओवरी ही फ्रूट बनाएगी, समझ में आ गई बात। फॉल्स फ्रूट होते हैं और ये दोनों मिलकर एक फ्रूट बनाते हैं। तो ये ट्रू फ्रूट थोड़ी हुआ, क्योंकि ट्रू फ्रूट है तो भैया ओवरी बनाएगी, पर इसमें अदर पार्ट को भी आपने लपेटे में ले लिया, ठीक है, डन हो गया। इसका एग्जाम्पल याद रखिए, देखिए ध्यान से देखिए, अगर ध्यान से समझना मेरी बात, अगर कोई आदमी सीएस है, ठीक है, कोई आदमी बहुत ज्यादा पढ़ाई करती है, करता है, तो उससे एप्पल खाने की जरूरत बहुत होती है। भाई सीएस की पढ़ाई ऐसी आसान थोड़ी होती है यार। तो अगर कोई आदमी सीएस करता है तो उसे बहुत ज्यादा, अ, क्या कहते हैं, पढ़ाई करने की जरूरत होती है, ठीक है। तो सीएस से याद रखना है आपको कैश्यू, ठीक है, सीएस से याद आपको रखना है कैश्यू, ठीक है, कैश्यू, ठीक, कैश्यू, ओके। और एस से याद आपको रखना है स्ट्रॉबेरी, एस से याद आपको रखना है strawberry, okay. Oh shit, oh shit, ठीक है, क्या याद रखना है बच्चों, स्ट्रॉबेरी, ठीक है, और ए से याद रखना है एप्पल, डन। तो अगर कोई आदमी क्या है, सीएस है, ठीक है, तो उसे कैश्यू ज्यादा खाना पड़ेगा, स्ट्रॉबेरी ज्यादा खानी पड़ेगी और एप्पल ज्यादा खाना पड़ेगा। ये याद रखो कि सीएस जो होते हैं वो एप्पल ज्यादा खाते हैं। तो फॉल्स फ्रूट का एग्जाम्पल हो गया कैश्यू, स्ट्रॉबेरी और apple, they are false fruit, ठीक है। अच्छा, तुमको पूछा जाए कि एप्पल में हम क्या खाते हैं मैम, तो आप एप्पल का जो पार्ट आप खाते हो ना वो थैलेमस है, ठीक है, thalamus is the edible part of the apple, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। तो क्या सीखा आपने, हमने ये सीखा कि जो ट्रू फ्रूट होता है उसमें सिर्फ ओवरी इन्वॉल्व होती है इन द फ्रूट फॉर्मेशन, और जो फॉल्स फ्रूट होता है उसमें ओवरी के साथ other part of the flower भी इन्वॉल्व हो सकते हैं in the fruit formation. Done हो गया। इसका एग्जाम्पल हम कैसे याद रखेंगे, एक सीएस जो है उसको तैयारी करने के लिए एप्पल ज्यादा खाना पड़ता है। सीएस का मतलब cashew, strawberry and apple. Done, समझ में आ गई बात। अब हम बात करते हैं, अब हम, अरे यार, अब हम बात करते हैं किसकी, third type of fruit which is the parthenocarpic fruit. आइए, ठीक है, ठीक है, इन इसमें क्या है, अन्याय, ठीक है, अन्याय, ए आर में अन्याय लिख नहीं पा रही हूँ, ठीक है, हिंदी में, बट आपको याद रखना है। पार्थेनोकार्पिक जो फ्रूट होते हैं इसमें होता है पाप, ठीक है, इसमें होता है पार, पाप। कैसा पाप वो अभी आपको देखना है। पार्थेनोकार्पिक को याद रखना पाप से, ठीक है। नॉर्मली हम जब, अ, सीड बनाते हैं तो फर्टिलाइजेशन से बनाते हैं, और हम ये मानते हैं कि जब सीड मैच्योर होता है तो फ्रूट भी मैच्योर होता है, पर कभी-कभी ऐसा होता है कि फ्रूट बन जाता है विदाउट फर्टिलाइजेशन। समझे आप क्या बोला मैंने? कभी-कभी ऐसा होता है कि फ्रूट जो होता है विदाउट फर्टिलाइजेशन बन जाता है। ऐसे फ्रूट को हम क्या कहते हैं बच्चों? ऐसे फ्रूट को हम पार्थेनोकार्पिक फ्रूट कहते हैं। मेरी बात को ध्यान से समझना, कान लगाकर, ठीक है। पार्थेनोकार्पिक फ्रूट क्या होते हैं? पार्थेनोकार्पिक फ्रूट होते हैं अ फ्रूट विदाउट फर्टिलाइजेशन। हाय हाय हाय, बस यही जीवन में दिन देखना बचा था कि एक फ्रूट बना लो बिना फर्टिलाइजेशन के, ये लो, ये तो बहुत ही गलत बात है। अ फ्रूट विदाउट फर्टिलाइजेशन, जैसे जैसे जाइगोट मैच्योर होता है वैसे वैसे ओवरी वॉल मैच्योर होती है और वो फ्रूट बनाती है। पर यहाँ पर फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुआ तो जाइगोट बना नहीं, तो मैच्योर होने का कोई चांस नहीं, तो फ्रूट कैसे बना दिया? देखो क्या होता है कि मान लो ये जो ओवरी है ना, ध्यान समझना, ये जो ओवरी है ना अपनी, है ना, ठीक है, ये जो ओवरी है अपनी, इस ओवरी को आप बहुत सारे इंजेक्शन लगाओ, समझ में आई बात? इस ओवरी को बहुत सारे इंजेक्शन लगाओ, कौन से इंजेक्शन लगाओ? हार्मोन के इंजेक्शन लगाओ, then ovary pretend that she is pregnant. आई बात समझ में कि इसमें क्या होता है कि हम इंड्यूस करवाते हैं, ठीक है, इंड्यूस करवाते हैं हम रिप्रोडक्शन को, या कह सको कि हम आ, फालतू के काम करवाते रहते हैं। अब मान लो कि <clears throat> हमने कोई पेड़ लगाया, ठीक है, और उसके फ्रूट बने, ठीक है, फ्रूट नहीं बने, मतलब हम चाहते हैं कि इसमें फ्रूट आए पर नहीं आ रहे हैं, ठीक है, मतलब फ्रूट आए पर वो पक ही नहीं रहे हैं, तो पके नहीं तो अपन क्या करें, ठीक है, या अपन कोई एक ऐसा पेड़ लगाएँ जिसमें ओवरी कच्ची है, पक नहीं रही है, तो क्या करोगे बच्चों बताओ मुझे? तो आप उसमें इंजेक्शन लगा दो जिबरेलिन ऑक्सिन के, तो होगा क्या कि कुछ फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, अंदर सीड वीड कुछ बना ही नहीं, ठीक है, और सीड वीड ढंग से कुछ बना नहीं और ऊपर से ओवरी अलग मोटी हो गई, ओवरी पक गई, तो ये क्या है? This is a parthenocarpic fruit. तो हम कई फ्रूट ऐसे बना लेते हैं जिसमें फर्टिलाइजेशन की जरूरत ही नहीं होती। एग्जाम्पल बनाना, बनाना मुझे बताओ बनाना का कभी सीड देखा है क्या? है, banana is a parthenocarpic fruit, जिसमें हम फ्रूट बनाते हैं बिना फर्टिलाइजेशन के, कुछ नहीं करना है, flower उगेगा ही बनाना का, उसके नीचे ओवरी होगी, ओवरी में जाकर डस से इंजेक्शन ठूस दो, ठीक है। तो इसमें और अच्छा कुछ नेचुरल नेचुरल पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स भी होते हैं, और banana is also a type of natural parthenocarpic fruit, वो ट्वेल्थ क्लास में मैं आपको पढ़ाऊँगी, पर फिलहाल आपके लिए इतना ही कंसेप्ट जरूरी है कि कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जो विदाउट फर्टिलाइजेशन भी बन जाते हैं, और बनाना उनका एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है। कुछ नहीं करना है, ओवरी में जाकर ठूस दो इंजेक्शन, ओवरी समझने लगेगी कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, बच्चा बच्चा है अंदर है नहीं, उसके सीड वीड कुछ बना नहीं अंदर, पर वो पक गई है। This is called as parthenocarpic fruit, ठीक है। अब देखो एक और चीज होती है एपोमिक्सिस, समझना बात को, ठीक है, एपोमिक्सिस, मिक्सिस, ठीक ठीक है। एपोमिक्सिस क्या होता है? Embryo formation without fertilization, embryo formation without without fertilization. क्या हुआ ये? एम्ब्रियो क्या होता है बच्चों? एम्ब्रियो क्या होता है? Embryo is a seed. Embryo क्या होता है? सीड। तो एपोमिक्सिस एक ऐसा फॉल्स प्रोसेस है जिसमें तुमने सीड ही बना लिया बिना फर्टिलाइजेशन के, ठीक है। तो ये कहानी आपको क्लियर होनी चाहिए। कितने प्रकार के फ्रूट पढ़े हम लोगों ने, ठीक है, कितने प्रकार के हमने फ्रूट पढ़ लिए अभी। ट्रू फ्रूट क्या होता है, फॉल्स फ्रूट क्या होता है, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट क्या होता है। डन हो गया इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। अब जो कहानी मैंने तुम्हें समझाई, ये मान लेना कि नीट में इस मतलब ट्रू फ्रूट, फॉल्स फ्रूट और पार्थेनोकार्पिक फ्रूट से कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। फिर मुझे मत बोलना मैडम आपने बताया नहीं हमें, ठीक है। चलो अब हम लोग एक और क्लासिफिकेशन करेंगे फ्रूट की। आ जाओ बच्चों, देखो एक और क्लासिफिकेशन कर रहे हैं हम लोग टाइप्स ऑफ। चलो तो देखो टाइप्स ऑफ फ्रूट का दूसरा क्लासिफिकेशन। देखो पहले वाले classification is very very important और उससे तीन से चार क्वेश्चन आएँगे। अब हम लोग एक अगला क्लासिफिकेशन कर रहे हैं मेरे लाल, जो तुम्हारी एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं आएगा। 2014, 2015, 2016 में इसके सवाल आए हुए हैं। फिर तुम क्या रोते हुए आ जाओगे, फिर बोलोगे मैडम आपने पढ़ाया नहीं। तुम लोग थोड़ा सा देख लो बेटा, ठीक है ना। चलो आ जाओ, देखो क्या बोल रही हूँ मैं। इसके तीन टाइप हैं, एक है सिंपल फ्रूट, सिंपल फ्रूट, ठीक है, एक है aggregate fruit, aggregate fruit, fruit, और एक है कंपोजिट फ्रूट, कंपोजिट फ्रूट। ये क्या है मैम, ये आप क्या बोल रही हैं, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चलो कोई बात नहीं, अभी ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है, आओ मैं समझाती हूँ। सिंपल फ्रूट देखो ध्यान से, एक एक करके देखते हैं। सिंपल फ्रूट, आइए सिंपल फ्रूट एग्जाम्पल बताऊँगी, पहले सारे एक्सप्लेन कर देती हूँ। सिंपल फ्रूट क्या होते हैं, ध्यान से देखते जाइएगा क्या बोल रही हूँ मैं। सिंपल फ्रूट में, ठीक है, अगर आप लोगों को याद होगा, सिंपल फ्रूट में सपोज that कि ये अपना थैलेमस एक है और ये एक थैलेमस है, ठीक है। अब सिंपल फ्रूट क्या होते हैं कि मान लीजिए कि यहाँ पर वी हैव मोनोकार्पेलरी कंडीशन, ठीक है, ये कैसी कंडीशन है, मोनोकार्पेलरी है कि नहीं है, पढ़ाया है मैंने आप लोगों को। ये कैसी कंडीशन है बच्चों, this is the monocarpellary condition. Monocarpellary condition क्या होती है, जिसमें एक ही कार्पल होता है, ठीक है। तो मोनोकार्पेलरी कंडीशन जिसमें एक ही कार्पल होता है और एक ही कार्पल फ्रूट बना देता है। सो एक single carpel will make the fruit, ठीक है, this is the simple fruit. पर अगर आप लोगों को याद होगा तो मैंने आप लोगों को ये भी कंडीशन पढ़ाई थी कि बहुत सारे जो ओ पिस्टल रहते हैं वो आपस में, या बहुत सारी ओवरीज जो है वो आपस में फ्यूज जाके एक सिंगल चैम्बर बना लेती हैं, ये पढ़ाया था मैंने, ठीक है, ओके। बहुत मोटी सी दिख रही है, ऐसा लग रहा है तंदूरी चिकन है, पर लेट इट बी। ये कौन सी कंडीशन है, this is the syncarpous condition. ये कैसी कंडीशन है बच्चों, सिनकार्पस कंडीशन, ठीक है। ये भी कैसा फ्रूट बनाएगी, ये भी एक सिंगल फ्रूट ही बनाएगी। तो याद रखिएगा सिंपल फ्रूट मतलब वो फ्रूट होते हैं जो सिंगल ओवरी से बन जाए, या बहुत सारी ओवरी जब जुड़ जाती हैं आपस में और वो सिंगल चैम्बर में कन्वर्ट हो जाती है, this is called as syncarpous ovary. पढ़ाया है मैंने आप लोगों को। ये भी सिंपल फ्रूट बनाने का काम करती है, मतलब इससे एक ही फ्रूट बनेगा। डन, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, जीवन में सत्वर जीवन जीते हैं, दाल भात खाते हैं, प्रभु के गुण गाते हैं, ठीक है। तो इनके जीवन में लक्ष्य ये है कि हम एक ही बच्चा पैदा करेंगे और जीवन में सुखी रहेंगे, ठीक है। चलिए आ जाइए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट कौन सा पढ़ाया है मैंने आपको, क्लासिफिकेशन बताया। नेक्स्ट इज एग्रीगेट फ्रूट के बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग। आइए देखिए एग्रीगेट फ्रूट क्या होता है। एग्रीगेट फ्रूट ध्यान से देखते जाइएगा, एग्रीगेट फ्रूट क्या होता है। Okay, let's start with aggregate fruit. चलिए इसमें क्या होता है ध्यान समझिएगा। इसमें एक थैलेमस है, ठीक है, एक तालाब पर, एक तालाब पर चार प्रेग्नेंट महिलाएं गई, ठीक है, ओके, एक पति की चार पत्नियां थीं और चारों प्रेग्नेंट थीं, ठीक है, चारों तालाब के पास पानी भरने गई, चारों प्रेग्नेंट थी, ठीक है। अब ये जो दोनों, ये चारों जो हैं एक दूसरे की सौतन है, एक दूसरे की दुश्मन है, ठीक है। अब ये जो है ये पता है क्या करेंगी, ध्यान समझना है, ये, ये चारों हैं, ठीक है, चारों हैं और एक ही पति की प्रेग्नेंट वुमेन है, ठीक है, मतलब पत्नियां हैं, इनके अंदर एक एक फ्रूट पल रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, अपना अलग अलग फ्रूट देंगी, ये इसने फ्रूट दिया, ये इसने फ्रूट दिया, ये इसने फ्रूट दिया, ये इसने फ्रूट दिया। पर ये चारों जो बच्चे हुए इनको अल्टीमेटली तो एक ही घर में रहना है ना, तो ये जो चारों बच्चे हुए ना इनको आप कहते हैं फ्रूटलेट। क्या कह रहे हैं, fruitlet, they are not fruit, ठीक है, फ्रूटलेट। और ये चारों बच्चे एक घर में जाकर रहेंगे और ये जिस घर में रह रहे हैं इसे आप कहते हो फ्रूट। तो फ्रूट के अंदर जो फ्रूटलेट होता है उनका एग्रीगेशन होता है। फ्रूटलेट के अंदर फ्रूट, फ्रूट के अंदर फ्रूटलेट का एग्रीगेशन होता है। समझ में आ गई बात? तो ऐसे फ्रूट जिनके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे फ्रूट्स हों या फ्रूटलेट्स हों उन्हें हम एग्रीगेट फ्रूट कहते हैं। डन हो गया। आइए नेक्स्ट इज, हम कौन से फ्रूट की बात कर रहे हैं, कंपोजिट फ्रूट की बात। कंपोजिट फ्रूट ध्यान से समझिएगा, कंपोजिट फ्रूट, ठीक है। कंपोजिट फ्रूट क्या होता है, देखिए कंपोजिट फ्रूट जो होते हैं आ, इसमें क्या होता है, सपोज that सपोज that कि ये एक डंडी है, ठीक है, ये एक डंडी है और इस डंडी पे बहुत सारे flower जो है जुड़े हुए हैं, ठीक है, बहुत सारे flower इस डंडी पे जुड़े हुए हैं, डन, इस तरीके से, ओके, ठीक, ये जुड़े हुए हैं flower, ओके। सो ये जो डंडी है जिससे flower जुड़े हुए हैं इसका नाम क्या होता है मेरे बच्चों, इसका नाम है पिडनकल। इस डंडी जिससे flower जुड़े हुए हैं इसका नाम क्या बता दिया मैंने, पिडनकल। अब क्या होता है, ये भैया एक फ्रूट बनाएगा, ये एक फ्रूट बनाएगा, ये एक फ्रूट बनाएगी, ये एक फ्रूट बनाएगा, ये एक फ्रूट बनाएगा, ये एक फ्रूट बनाएगा, ये फ्रूट बनाएगा, पर हम इसको सिंगल फ्रूट नहीं मानेंगे, ठीक है। अब ये वाला जो पूरा पार्ट है, ये ये पूरा जो इन्फ्लोरेसेंस है, लीव जैसा बना दिया है ना मैंने, ये जो पूरा इन्फ्लोरेसेंस है ना इसी को आप फ्रूट कहते हो, ध्यान समझो। ये पूरा जो इन्फ्लोरेसेंस है जिसके अंदर छोटे-छोटे फ्रूट बन रहे हैं इसी को आप क्या कहते हैं, फ्रूट। क्या समझा मैंने, क्या समझाया मैंने आपको? कंपोजिट फ्रूट वो फ्रूट होते हैं जिसमें inflorescence, inflorescence get converted into fruit. क्या समझा आपने? जब पूरा होल इनफ्लोरेसेंस फ्रूट में कन्वर्ट हो जाए। अब ये जितने भी कंपोजिट फ्रूट होते हैं बच्चों, they are false fruit. False fruit ये सारे कैसे हैं? False fruit. फॉल्स फ्रूट क्या होता है? जिसमें ओवरी के अलावा कोई और पार्ट भी फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व हो, तो क्यों नहीं, ये पेडंकल फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व है, ये डंडी फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व है, सेपल पैटर्न इन्वॉल्व है, पूरा ओवरी इन्वॉल्व है, तो इसमें तो पूरा इन्फ्लोरेसेंस ही फ्रूट बनाने में इन्वॉल्व है ना, तो ये सारे फ्रूट कैसे होते हैं? कंपोजिट फ्रूट कहलाते हैं, ठीक है, फॉल्स फ्रूट कहलाते हैं। समझ में आई बात? When whole inflorescence is responsible for making of fruit, ठीक है। ई अब इसके अंदर क्या होंगे? छोटे छोटे फ्रूट बनेंगे, पर ये कॉमन फ्रूट के अंदर ही बनेंगे जिसे हम फ्रूट के नाम से जानते हैं। तो जब पूरा इन्फ्लोरेसेंस फ्रूट बनाए, this type of fruit is called as composite fruit. जब हर एक ओवरी फ्रूट बनाए और एक फ्रूट एक स्ट्रक्चर के अंदर हो, which is called as fruit, मतलब छोटे छोटे फ्रूटलेट बनाए और फ्रूटलेट जिसके अंदर है उसको कहते हैं फ्रूट। और सिंपल फ्रूट का मतलब यह है कि या तो सिंपल ओवरी फ्रूट बना ले, या तो बहुत सारी ovary get combined and they will make a one ovary which is called as syncarpous ovary. ये भी कैसे फ्रूट बनाते हैं? सिंपल फ्रूट बनाते हैं। Now let's talk about the example of it. चलो अब एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन लोग एक करके। सिंपल फ्रूट के तो अभी और क्लासिफिकेशन करनी पड़ेगी आपको। इसका एग्जाम्पल है बच्चों, क्या, अरे यार, इसका एग्जाम्पल है कस्टर्ड एप्पल। इसका एग्जाम्पल है कस्टर्ड एप्पल। एग्जाम्पल बात कर रहे हैं एग्रीगेट फ्रूट की, इसका एग्जाम्पल है कस्टर्ड एप्पल और इसका एग्जाम्पल है रस्पबेरी, ठीक है, रस्पबेरी, ठीक है, ये हो गया। अब आगे बात करते हैं कंपोजिट फ्रूट की। इसको आप याद करना एमपीएफ। आ, वो आजकल हम लोग वो खेलते हैं ना, आजकल बड़ा वो आता है यार क्रिकेट का जो खेलते हैं अपन, हम्म, अरे उस पे क्रिकेट मैच वैच आता है आजकल आईपीएल में, वो खेलते हैं, उसको एमपीएफ कहते हैं ना, उसको जो भी कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल एमपीएफ से याद रखेंगे, मलबेरी, ठीक है, पाइनएप्पल, पाइनएप्पल, ठीक है, and ficus which is the fruit of banyan tree, ठीक है, फाइकस। डन हो गया, तीनों दो के एग्जाम्पल हो गए। अब आओ, ठीक है, अब आप लोग ये समझ गए, दो क्लासिफिकेशन हम लोगों ने कर लिए बच्चों। एक क्लासिफिकेशन हमने किया ट्रू फ्रूट, फॉल्स फ्रूट और पार्थिनोकार्पिक फ्रूट, उसमें मैंने एपोमिक्सिस भी आपको बताया। क्वेश्चन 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 आएगा इससे, ठीक है, ठीक है, घबराना नहीं, डरना नहीं, इसमें आपको मैंने सिखा दिया कैसे करना है इसको, ठीक है। उसके बाद मैंने एक और क्लासिफिकेशन आपको बताया, सिंपल फ्रूट, कंपोजिट फ्रूट और एग्रीगेट फ्रूट, उसके एग्जाम्पल बता दिए मैंने आपको। अब सिंपल फ्रूट में आपको करना है एक और क्लासिफिकेशन, एक है fleshy pericarp simple fruit, fleshy pericarp अ, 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 सिंपल, अरे यार, फ्लैशी पेरिकार्प सिंपल फ्रूट, और एक आपको करना है ड्राई पेरिकार्प सिंपल फ्रूट, ठीक है। ये क्या है, घबराओ नहीं, घबराओ नहीं। सिंपल फ्रूट के दो टाइप होते हैं, या तो उनका पेरिकार्प मोटा हो जाए या तो उनका पेरिकार्प ड्राई हो और चिपका हुआ हो। फ्लैशी करना है हमको क्योंकि इससे एक क्वेश्चन आता है ड्रूप पर, समझ में आई बात, ड्रूप फ्रूट क्या होते हैं। आओ तो मैं मान लो मेरे पास रेड कलर ही है तो मैं बनाती हूँ उससे, सपोज दैट कि मैं मैंगो का एक वो बना रही हूँ, ठीक है। So this is our mango, ठीक है। अब ये जो पेरिकार्प होता है, हम लोगों ने ये पढ़ा कि जो ओवरी की वॉल होती है उसको हम क्या कहते हैं, ovary wall is called as pericarp. Ovary की वॉल को मेरे लाल क्या कहते हैं मेरे बच्चों, पेरिकार्प। ये समझा था मैंने आपको। पर अब मैं आपको एक और चीज, ड्रूप पर एक क्वेश्चन आपके नीट पे आ सकता है, ड्रूप क्या है वो अब आप देखते जाना। पेरिकार्प को तीन सब लेयर में हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। क्या क्या वो देखिए आप, एपिकार्प, एपिकार्प, मीजोकार्प, ठीक है, और एंडोकार्प। समझ में आई बात? कार्प डन, समझ में आई बात? ओके। तो ड्रूप में आपको दो एग्जाम्पल दिए हुए एनसीईआरटी में, एक है मैंगो और एक है कोकोनट। हम एक एक करके सब दोनों एग्जाम्पल्स को देखेंगे क्या है ये, ध्यान से देखते जाना। ओवरी वॉल को हम तीन, ovary wall which is called as pericarp, pericarp को हम तीन मुख्य भागों में डिवाइड करते हैं। जो छिलका आप जब आम काटते हो ऊपर से जो छिलका होता है ना, छिलका को आप कहते हैं एपिकार्प। छिलका छिलका छिलका, छिलके को आप कहते हैं एपिकार्प। समझ में आई बात? छिलका जो होता है उसे हम पेरिकार्प कहते हैं। डन। सेंटर पर होती है गुठली, सेंटर पर होती है गुठली। तो जिस पार्ट को आप खाते हो बच्चों वो क्या है? जिस पार्ट को तुम खाता है, पल्प जो तुम खाते हो उसको क्या कहते हैं? उसको आप कहते हो मीजोकार्प, मीजोकार्प, ठीक है। और मीजोकार्प इसमें क्या होता है? एडिबल। मीजोकार्प क्या होता है भैया? एडिबल। डन हो गया। उसके बाद ये जो ब्लैक कलर, थोड़ा मैं मोटा ब्लैक कलर बनाती हूँ जिससे आपको और क्लियर होगा। ये जो मोटा ब्लैक कलर आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान समझना है, ये वाला ध्यान से देखो क्या बोल रही हूं मैं। इस पार्ट को आप कहते हो एंडोकार्प, इसको आप क्या कहते हो? एंडोकार्प, ठीक है। एंडोकार्प जो होता है ये बहुत ही हार्ड होता है, ठीक है। अगर आप आ, पका हुआ फ्रूट तो नहीं, पर जैसे गुठली निकालते हैं आम, आम की, अब अगर उसको धूप में रख दोगे ना तो जब धूप खत्म हो जाए, मतलब सूख जाए जब अच्छे, तो ऐसे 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 गुठली को हिलाओगे तो अंदर कुछ बजेगा। तो अंदर क्या होता है बच्चों? अंदर होता है सीड, अंदर होता है सीड। ज्यादातर हम गुठली को ही लोग सोच लेते हैं कि वो सीड है, पर गुठली लगाने से पेड़ नहीं उगेगा। गुठली को फोड़ो, उसके बाद उससे सीड निकालो, उससे पेड़ उगेगा। तो जो गुठली होती है it is called as endocarp, और ये बहुत ही हार्ड होती है, स्टोनी होती है। तो ये हुआ मैंगो का स्ट्रक्चर। और ऐसे फ्रूट जिनमें ये तीनों लेयर आपको दिखाई दे, इन्हें कहते हैं ड्रूप फ्रूट। समझ में आ गई बात? नीट में ये सवाल आ सकता है आपको, समझ में आई बात? तो आउटर वाले पार्ट को हम कहते हैं एपिकार्प, फ्लेशी वाले पार्ट को कहते हैं हम मीजोकार्प जिसको हम खाते हैं, और अंदर वाले पार्ट को कहते हैं हम एंडोकार्प जो कि स्टोनी होता है, उसके अंदर सीड पाया जाता है। डन हो गया, ये समझ में आई। दूसरा एग्जाम्पल हम करेंगे कोकोनट का, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल हम करेंगे कोकोनट का, ठीक है। देखो कोकोनट को कैसे करते हैं, सपोज that coconut को ऐसा करते हैं, कोकोनट को ऐसा करते हैं, ठीक, ओके। थोड़ा और बड़ा कोकोनट बना ले क्या? बना लो मैम, जैसा आपका मन करे। कोकोनट डन। अब कोकोनट में जब हम लोग कोकोनट को फाड़ देते हैं, समझो बात को ध्यान से देखो क्या बोल रही हूँ मैं। जब हम लोग कोकोनट को फाड़ते हैं, ठीक है, तो कोकोनट में होता क्या है, कोकोनट में होता क्या है, कोकोनट का जो, अच्छा मैं एनसीईआरटी में ये डायग्राम आई होप कि दिया होगा, उसको अपन देखते हैं। पहले कोकोनट समझ लेते हैं क्या होता है। कोकोनट में भी तीन लेयर होती हैं, कौन कौन सी, एपिकार्प, मीजोकार्प और एंडोकार्प, ठीक है। तो जब हम कोकोनट को ऐसा फाड़ते हैं, पानी वाला नारियल इमेजिन करो, तो पानी वाला नारियल जब हम इमेजिन करेंगे तो हमको सबसे पहले वो ग्रीन कलर की लेयर दिखाई देगी, ठीक है। ग्रीन कलर का एक लेयर दिखाई देगा। द ग्रीन कलर का layer is called as epicarp. The green colour का layer is called as epicarp. हरा वाला नारियल इमेजिन करो जिसको आप ऐसे कटवा के पीते हो, जब उसको फाड़ोगे तो सबसे पहले ग्रीन कलर का लेयर दिखाई देगा which is called as epicarp. Done, coconut का बात कर रहे हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ध्यान से देखना, यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ध्यान से समझते जाओ क्या बोल रही हूं मैं, यहाँ पर आपको दिखाई देगा ये बाल, बाल जैसे, बाल जैसे, बाल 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 बाल, समझ में आई बात, ठीक है। ये बाल को आप क्या कहते हो पता है, हैं हैं इस बाल को आप क्या कहते हो पता है आपको, इसे आप कहते हो मेसोकार्प। मेसोकार्प, द बाल इज कॉल्ड एज मेसोकार्प, जो हेयरी, इस बाल को आप चिरवा लेते हो तो this is the brown colour हिस्सा, द ब्राउन कलर हिस्सा इज कॉल्ड एज एंडोकार्प। एक है जो स्टोनी दिखता है जिसको आप फोड़ देते हो लाके, जिसके अंदर पानी होता है, हैं, जिसके अंदर पानी होता है जिसको आप फोड़ते हो। भैया अपन ने जब हरे वाले नारियल को पका लिया तो हरा हरा पार्ट तो वो दिखाई नहीं देता, पर जब वो हरा था तो उसको आप क्या कहते थे, एपिकार्प। उसके अंदर जो बाल थे वो थे मीजोकार्प, ठीक है। और ये जो उसके अंदर ये रहता है, ये एकदम हार्ड हार्ड, आपको पता है ये क्या है, this is the ना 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 ना, this is the stony endocarp, stony endocarp, ठीक है, स्टोनी एंडोकार्प जिसको आप फोड़ देते हो। तो मैडम इसमें खाते क्या हैं हम लोग, ये तो बता दीजिए। अब अगर आप नारियल में देखो, अब मैं व्हाइट कलर तो व्हाइट बोर्ड में नहीं बना पाऊंगी, पर let me make this colour, ठीक है। अब अगर आप देखो, ठीक, अगर ये हरा नारियल है, ठीक है, अगर ये हरा नारियल है तो उसमें मलाई और मलाई जो नारियल की मलाई होती है वो भी निकलती है और थोड़ा सा पानी भी निकलता है, ठीक है, समझो बात को। तो क्या सिखाया था मैंने आपको, जो चीज आप नारियल में खाते हो अगर उसमें गिरी निकली, वाइट पार्ट निकला, अगर उसमें क्या निकला बच्चों, अगर उसमें वाइट पार्ट निकला, डन, तो उस वाइट पार्ट को हम क्या कहते हैं, सेल्यूलर एंडोस्पर्म, सेल्यूलर एंडोस्पर्म। जिसको नहीं पता है ये क्या है, लास्ट लेक्चर लगाइए, सेल्यूलर एंडोस्पर्म। अगर उसमें पानी है, अगर उसमें पानी है तो इसे आप क्या कहते हैं, free nuclear endosperm, free nuclear endosperm, ठीक है, फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। आओ इसका डायग्राम मैं आपको एनसीईआरटी से और ज्यादा क्लियर करती हूँ। ये तो पीच का डायग्राम दिया हुआ है, ना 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 ना। ओके देखो <coughs> यहाँ दिया हुआ है, बट मुझे I want NCERT वाला पार्ट, जिग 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 जिग। ओके देखो यहाँ पर दिया हुआ है एपिकार्प, इसमें नारियल में दिया नहीं हुआ क्योंकि ये सूखा नारियल है और हमने एपिकार्प को फाड़ के अलग कर दिया है, ठीक है। ग्रीन वाला portion is called as epicarp, जिसको हमने फाड़ कर अलग कर दिया है। जो बाल बाल हिस्सा होता है इसको कहते हैं मीजोकार्प, और जो स्टोनी हिस्सा होता है सबसे अंदर का इसको कहते हैं एंडोकार्प। तो आपके मन में सवाल आता है कि मैडम में जो नारियल में जो हिस्सा हम खाते हैं वो क्या है? बहुत सारे लोग बोलते हैं वो फ्रूट है, फ्रूट है, फ्रूट है, फ्रूट है, फ्रूट है। फ्रूट तो तुम्हारे उसके आउटर वॉल था, उसके अंदर होता है एंडोस्पर्म, ठीक है। अब अगर गिरी खा रहे हो, अगर तुम वो वाइट वाला हिस्सा खा रहे हो तो it is the cellular endosperm. मैंने आपको क्या बताया था कि जब एंडोस्पर्म बनता है तो वो पानी के फॉर्म में बनता है। जब एंडोस्पर्म बनता है तो वो किस फॉर्म में बनता है मेरे बच्चों, पानी के फॉर्म में बनता है, ठीक है। फिर धीरे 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 क्यों बनता है पानी के फॉर्म में, क्योंकि उसमें पहले न्यूक्लियस न्यूक्लियस होते हैं तो सारा पानी, बाद में वो न्यूक्लियस अपने चारों तरफ सेल का स्ट्रक्चर बना लेते हैं तो सेलुलर एंडोस्पर्म, और वो हार्ड होने लगता है। जैसे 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 नारियल मैच्योर होगा वो पानी खत्म हो जाए होता जाएगा, क्योंकि जितने भी न्यूक्लियस फ्री न्यूक्लियस घूम रहे थे यहाँ वहाँ पानी में, वो सब अपने सेल्स बना लेंगे and they all are hard, ठीक है। तो नारियल का जो हरा वाला हिस्सा, जो हम हरे नारियल को देखो इमेजिन करो तो हरा वाला हिस्सा इज एपिकार्प, बाल वाला हिस्सा इज मीजोकार्प, हार्ड वाला हिस्सा इज एंडोकार्प, और उसके अंदर वाला व्हाइट वाला हिस्सा इज द एंडोस्पर्म जिसको आप खाते हो। पानी इज ऑल्सो एंडोस्पर्म, व्हाइट वाला part is also endosperm, white white वाला पार्ट इज सेलुलर एंडोस्पर्म, पानी वाला part is free nuclear endosperm. Done हो गया, ये बात क्लियर हो गई मेरे बच्चों को, समझ में आ गया बात। बस बस we have done with the fruit. एक और चीज जो मुझे बतानी थी वो देखिए आप, पेरिस्पर्म, ठीक है, पेरिकार्प पेरिस्पर्म देखिए क्या होता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। पेरिस्पर्म क्या होता है, देखो बहुत सारे बच्चे पेरिस्पर्म और पेरिकार्प में कंफ्यूज हो जाते हैं, पर हमें कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि हम तो अच्छे बच्चे हैं, तो हमें पेरिकार्प और पेरिस्पर्म में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अभी मैंने आपको जब सीड पढ़ाया था तब मैंने आपको समझाया, बताया, सिखाया था कि जब एक ओवा मदर सेल या मीगास्पोर मदर सेल डेवलप होती है तो बाकी सारी न्यूसेलस की सेल मर जाती हैं। पर अगर कभी आपको, अगर कभी आपको कुछ न्यूसेलस की सेल बची हुई दिखाई दे, then this structure और this type of ovule या this type of structure is called as perisperm. क्या समझा आपने? Pericarp is the wall of fruit, but perisperm is what? It is the remnant of nucellus. ठीक है, पेरिस्पर्म लिख देती हूं मैं, it is the, it is the remnant of nucellus. Nucellus क्या होता है? न्यूसेलस क्या होता है? न्यूसेलस वो टिश्यू होता है जो ओव्यूल के अंदर पाया जाता है। ये सारे कैसे होते हैं? डिप्लॉइड होते हैं, ठीक है। सारे न्यूसेलस मर जाते हैं, सिर्फ एक न्यूसेलस का एक सेल बचता है जिसको हम ओवा मदर सेल कहते हैं, वही डिवाइड होकर बाद में जाइगोट या एट एम्ब्रियोस्पर्म, एंडोस्पर्म, एम्ब्रियोसैकस, एट सेल स्ट्रक्चर बनाने का काम करता है। तो पेरिस्पर्म आपको याद रखना है, never confuse with the pericarp. तो बच्चों आज मैंने आपको फ्रूट के बारे में पढ़ाया है। बेटा मेरे बच्चों इससे याद रखना कि दो से तीन क्वेश्चन बनेंगे। So we have done two classification of fruit, which is the, uh, true fruit, false fruit, parthenocarpic fruit, ठीक है। We have done second classification which is simple fruit, aggregate fruit and composite fruit, and we also done two example of drupe, drupe जिसमें आपको तीनों लेयर अच्छे से दिखाई देंगी, ठीक है, जिसमें हमने कोकोनट और मैंगो का एग्जाम्पल पढ़ा, ठीक है। आ जाओ अब आप बात करते हैं किसकी, अब आप किसकी बात करेंगे? मेरी स्लाइड्स की जो मैं लेके आई हूँ आपके लिए। आ जाओ बच्चों, देखो डिग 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 डिग, आओ आओ देखो फ्रूट शुरू करें, फ्रूट शुरू करें हम लोग। ये फ्रूट कोकोनट का देखो, देखो कोकोनट कितना अच्छा दिया। तो ये जो व्हाइट वाला हिस्सा है ना बच्चों, इस व्हाइट वाले हिस्से को हम क्या कहते हैं? Cellular endosperm. This white वाला हिस्सा is called as cellular endosperm, ठीक है। ये जो बाल बाल आपको दिखाई दे रहे हैं, दिस इज द मीजोकार्प, ठीक है। और जो हार्ड पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, इट इज द एंडोकार्प। और एपिकार्प जो है उसको आपने फाड़ कर अलग कर दिया है, ठीक है। डन हो गया, इतनी बात क्लियर हो गई आपको। चलो इसकी थ्योरी देख लेते हैं। अच्छा, एक और चीज जो मेरे बच्चों को मुझे बतानी है वो क्या है, जो पेरिस्पर्मिक सीड मैंने आपको बताया था, आ, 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 ओके, पेरिस्पर्मिक सीड लिखना है इसको, पेरिस्पर्मिक सीड, ठीक है। It is the remnant of nucellus into the into the seed, ऐसा लिख सकते हैं। जिस सीड में न्यूसेलस बचा होता है उसे हम पेरिस्पर्मिक सीड कहते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है बच्चों? इसका एग्जाम्पल है ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर, ठीक है, और है इसका एग्जाम्पल बीट रूट है शायद, ठीक है। ब्लैक पेपर में जो वाइट वाइट हिस्सा आपको दिखता है ना अंदर, जब आप बीट, ब्लैक पेपर को तोड़ देते हैं तो वाइट वाइट जो हिस्सा है वो एक्चुअली न्यूसेलस ही होता है। आगे बढ़ें तो आपको और थ्योरी पढ़ाने से पहले तो ड्रूप जो है ये किसका, ड्रूप एक टाइप का क्या है, फ्लैशी पेरिकार्प फ्रूट है, समझे आप। जैसे अगर आपको बात करूं, सिंपल फ्रूट मैंने आपको पढ़ाया, सिंपल फ्रूट जो है वो बेसिकली दो प्रकार का होता है, एक होता है, अरे यार हाँ, सिंपल पेरिकार्प, सिंपल फ्रूट दो प्रकार के होते हैं, जिनका फ्लैशी पेरिकार्प हो, इनको आप फ्लैशी फ्रूट भी कह सकते हैं, इनको आप क्या कह सकते हैं बच्चों, फ्लैशी फ्रूट भी कह सकते हैं, और एक होता है ड्राई पेरिकार्प। अब फ्लैशी फ्रूट का टाइप है ड्रूप, समझे आप। ऐसे बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं, जैसे पोम हो सकता है, जैसे बेरीज हो सकती, बेरीज बोलते हैं ना, berries is what, it is a fleshy fruit, it is the fleshy fruit. तो ड्रूप फ्लैशी पेरिकार्प का एक टाइप है। जितना मैंने पढ़ा दिया एक्चुअली यही आपको उसमें आएगा, एग्जाम में आएगा, पर मैं चाहती हूँ कि थोड़े से और क्लासेस ड्राई पेरिकार्प के बारे में भी थोड़ा सा मैं बताऊंगी, फ्लैशी पेरिकार्प के बारे में भी थोड़ा सा बताऊंगी। इनके बहुत सारे टाइप है, बहुत सारे टाइप है, पर आपको सिर्फ क्या करना है, ड्राई पेरिकार्प आप छोड़ भी देंगे, इसमें मूंगफली वगैरह आता है तो इससे क्वेश्चन नहीं आएगा। फ्लैशी पेरिकार्प में आपके ड्रूप से क्वेश्चन आएगा, फ्लैशी पेरिकार्प फ्रूट का टाइप होता है ड्रूप, ठीक है। आइए अब हम लोग इसकी थ्योरी के बारे में बात कर लेते हैं, जिससे मेरे बच्चों को और ज़्यादा कहानी क्लियर हो जाएगी। मैं इस थ्योरी में आपको बता और क्या बताऊंगी वो आप ध्यान सुनना। इस थ्योरी में मैं आपको और बताऊंगी कि ड्राई वाले का भी थोड़े से एग्जाम्पल बताऊंगी मैं आपको, और आपके उसके भी थोड़े से एग्जाम्पल बताऊंगी, दैट, uh, क्या कहते हैं इसके फ्लैशी पेरिकार्प, जिसका मैंने ड्रूप एक एग्जाम्पल बताया, drupe is a type of fleshy pericarp fruit, ठीक है। ड्रूप उसका एक टाइप है। ड्रूप का एग्जाम्पल हमने क्या पढ़ा, mango and coconut. So let's start. Angiosperm का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है फ्रूट का होना, मतलब अगर आप एंजियोस्पर्म हैं तो आपके अंदर फ्रूट होना ही होना चाहिए। राइपेंट ओवरी और मैच्योर ओवरी को ही हम क्या कहते हैं, फ्रूट कहते हैं। इसमें एक बनाना का डायग्राम बना हुआ है, ठीक है। फ्रूट के अंदर दो चीजें होती हैं, एक होती है उसकी फ्रूट वॉल और उसके अंदर होता है सीड, ठीक है। तो सीड के अंदर क्या क्या होता है भैया, सीड के अंदर मैंने आपको पढ़ा है, सीड के अंदर होता है एंडोस्पर्म, सीड के अंदर होता है एम्ब्रियो और सीड के अंदर होता है सीड कोट। अगर आप डाइकॉट सीड हैं तो एंडोस्पर्म नहीं होगा, कॉटिलिडन होगा मोटे मोटे से। अगर आप मोनोकॉट सीड है तो एंडोस्पर्म होगा। अगर आप फ्रूट की बात करें तो फ्रूट की वॉल को हम पेरिकार्प कहते हैं, पर इसको मुख्यतः हम तीन भागों में डिवाइड करते हैं। बाहर वाले को एक्सोकार्प या एपिकार्प कहते हैं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, एक्सोकार्प इज अ एपिकार्प, ठीक है। बीच वाला जो पार्ट होता है, it is a diagram of peach, peach जो आप खाते हैं इसको मेसोकार्प कहते हैं, it is a fleshy pericarp का एग्जाम्पल है ये, ठीक है। और एंडोकार्प जो कि स्टोनी और हार्ड पार्ट होता है, ठीक है। तो फ्रूट वॉल और सीड वॉल is the part of fruit, ठीक है। फ्रूट वॉल क्या होती है? फ्रूट वॉल को हम पेरिकार्प भी कहते हैं, जो कि ओवरी की वॉल से डेवलप होती है। ये ड्राई हो सकती है और फ्लैशी हो सकती है। अगर फ्रूट वॉल में कुछ हमने स्टोर करने लगे तो फ्लैशी हो जाएगी, कुछ नहीं स्टोर किया तो वो ड्राई रहेगी, ठीक है। पेरिकार्प जो होती है अगर वो फ्लैशी हो जाए तो वो तीन पार्ट्स में डेवलप होती है। बाहर वाले को, it is the diagram of peach, अगर आप देखें एपिकार्प, ठीक है, एंडोकार्प और mesocarp. Epicarp is also called as exocarp. Done. तो इसकी तीन लेयर कौन कौन सी हो गई? Apocarp which is the outer layer, mesocarp which is the fleshy middle layer, endocarp which is the inner most layer and it is called also called as stony part, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई मेरे बच्चों को, आ जाइए। Now we are going to talk about the different types of classification and the type of fruit. Parthenocarpic fruit जो मैंने अभी आपको पढ़ा है, कुछ प्लांट में, कुछ प्लांट में ओवरी जो होती है वो विदाउट फर्टिलाइजेशन ही फ्रूट में डेवलप हो जाती है। कैसे डेवलप हो जाएगी? If you put the injection into the ovary, धना धन धना धन, तो वो सोचती है कि मैं मैं प्रेग्नेंट हो चुकी हूँ, कुछ हुआ नहीं फिर भी मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ। तो इस टाइप की ओवरी और फ्रूट बना लेती है। फर्टिलाइजेशन तो हुआ नहीं तो सीड तो अंदर। इस टाइप के फ्रूट को हम पार्थिनोकार्पिक फ्रूट कहते हैं, ठीक है। बनाना और ग्रेप्स इसके बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है ना, तो ग्रेप में कभी सीड दिखता है ना तो बनाना में, ठीक है। आइए, ट्रू फ्रूट वो फ्रूट होते हैं जो कि ओवरी से डायरेक्टली डेवलप होते हैं, कोई और पार्ट इसमें इन्वॉल्व नहीं है। ट्रू फ्रूट वो होते हैं, most of the fruit are true fruit. False fruit वो फ्रूट होते हैं जिसमें अदर फ्लोरल पार्ट जैसे कि थैलेमस इन्वॉल्व हो जाए, इन्हें हम फॉल्स फ्रूट कहते हैं, ठीक है। इन्हें हम स्यूडोकार्प भी कहते हैं। Example is pear and apple. तो जो पार्ट आप पियर का और एप्पल का खाते हैं इट इज द थैलेमस. अभी मैं आपको इसका स्ट्रक्चर भी दिखाऊंगी। चलिए, अब एक और क्लासिफिकेशन था simple aggregate and composite fruit का। सिंपल फ्रूट कौन से होते हैं? जो कि सिंपल एक ओवरी से डेवलप हो या सिनकार्पस ओवरी से डेवलप हो, ठीक है। सिंपल फ्रूट डिफरेंट काइंड के हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ड्राई पेरिकार्प और fleshy pericarp. Dry pericarp simple fruit को हम कहते हैं ड्राई इनडेहिसेंस फ्रूट, ठीक है। ये फ्रूट जो ना तो स्प्लिट होते हैं ना तो बर्स्ट होते हैं। जैसे ड्राई वाले का मैंने बोला ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पर स्लाइड में लिखा है तो एक बार देख लो। मैंने फ्लैशी वाले का ड्रूप जो एग्जाम्पल है, ड्रूप टाइप जो बताया वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ड्राई वाले क्या होते हैं, स्प्लिट और बर्स्ट नहीं होते, सीड जो लिबरेट होते हैं वो तब जैसे मतलब फ्रूट लगा रहेगा लगा रहेगा लगा रहेगा, इसमें ऐसा नहीं होगा कि फ्रूट फट जाए और सीड चारों तरफ फैल जाए, इसमें फ्रूट लगा रहेगा। जब आप फ्रूट के छिलके को तोड़ दोगे या उसे जलाओगे तभी ये फ्रूट सीड जो है इसके बाहर आएंगे। It is called indehiscence, मतलब फट के लिबरेट नहीं होगा। जैसे नॉर्मली फ्रूट जब सूख जाता है, फट जाता है, तो उसके सीड चारों तरफ फैल जाते हैं और उग जाता है पौधा। पर ये वाले जो फ्रूट होते हैं जैसे मूंगफली, मूंगफली का फ्रूट, मूंगफली का छिलका इज अ फ्रूट और जो दाना आप खाते हैं इट इज अ सीड, ठीक है। तो जो फ्रूट है वो लगा रहेगा लगा रहेगा लगा रहेगा, पर अपने आप टूट के कभी नहीं गिरेगा। घर पे लाओगे, उसको फोड़ोगे, खाओगे तभी वो टूटेगा, ठीक है। It is a dry pericarp fruit. ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है पर क्योंकि है इसलिए बता रही हूँ मैं, ठीक है। ये बस्ट ऑटोमेटिकली और जो डेहिसेंस होते हैं, इन डेहिसेंस ऑटोमेटिकली नहीं टूटेंगे और डेहिसेंस ऑटोमेटिकली टूटेंगे, ठीक है। उसके बाद इसके एग्जाम्पल देख लीजिए। डेहिसेंस के एग्जाम्पल क्या होते हैं, जैसे दालें टूट जाती हैं, ग्राम, लेंटिल, पी, मस्टर्ड, रेडिश, ठीक है। और ये सारे इसके example, it is not so important but आपको पता होना चाहिए। समझ में आई बात? दाल जो होती है घर पे लाते लाते अपने आप ही टूट के गिरने लगती है, जैसे मस्टर्ड होता है अपने आप टूट के गिरने लगता है, तो it is a type of dehiscence fruit, ठीक है। इनडेहिसेंस का एग्जाम्पल क्या है आपको बताया, ग्राउंडनट, ठीक है। अब सिंपल फ्रूट में तीसरा देखो क्या क्या पढ़ा हम लोगों ने। सिंपल फ्रूट में हमने ड्राई पेरिकार्प पढ़ा और फ्लैशी पेरिकार्प पढ़ा। ड्राई पेरिकार्प के मैंने दो एग्जाम्पल बताए आपको, दो टाइप बताए, जिसमें मैंने बताया कि फ्रूट अपने आप फट जाए और सीड रिलीज हो जाए, it is called as dehiscence dry fruit. और एक मैंने बताया कि अपने आप ना फटे, ठीक है, और उसके अंदर सीड भरे रहे, जब आप खुद तोड़ोगे तभी वो टूटेंगे। एग्जाम्पल मैंने बताया आपको ग्राउंड नट, ठीक है, मूंगफली। और डेहिसेंस का क्या बताया, मस्टर्ड, कॉटन, बहुत सारे एग्जाम्पल, आर्जीमोन देख लेना आप। इट इज़ नॉट इंपॉर्टेंट, मैं बार बार कह रही हूँ, पर आपको लिखा है तो देख लो एक बार, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए कि ड्राई के भी टाइप होते हैं, ठीक है। ड्राई अपन ऐसे थोड़ी छोड़ सकते हैं, अगर बोर्ड में लिखा है तो पता तो होना चाहिए कि वो है क्या। फ्लैशी और सैकुलेंट फ्रूट क्या होते हैं, जो कि फ्लैश जिसका आप खाते हैं गबर गबर, आजकल बहुत ट्रेंड में है मैंगो। इसका पहला टाइप है ड्रूप, ठीक है। इसमें ड्रूप में हमेशा एक सीड होता है, ये याद रखना आपको। ड्रूप में, मैंगो में हमेशा एक ही सीड होता है, ठीक है। और इसका जो पेरिकार्प होता है वो तीन भागों में डिवाइडेड होता है, चाहे कोकोनट का देख लो चाहे मैंगो का देख लो, epicarp, mesocarp and stony endocarp. Example mango, coconut and walnut देख लो। अगर आप मैंगो का एग्जाम्पल देखो, मैंगो में ऊपर का जो छिलका होता है इसको कहते हैं एपिकार्प, जो पार्ट अपन दबाते हैं खाते हैं उसको कहते हैं अपन मीजोकार्प, और जो गुठली होती है, गुठली के अंदर सीड होता है और गुठली का जो पार्ट होता है इट इज कॉल्ड एज बाहर वाला पार्ट और it is called as endocarp, ठीक है। एपिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प, ठीक है। उसके बाद गुठली फोड़ो और सीड निकाल लो। और कोकोनट के साथ तो आपको पता ही है कहानी अलग है, ठीक है। तो एपिकार्प जो ग्रीन वाला पार्ट होता है, बाल वाला पार्ट इज अ मीजोकार्प और stony part is a endocarp. जो खाते हो वो कौन सा पार्ट है मेरे बच्चों, वो है आपका एंडोस्पर्म, ठीक है। उसी का एक और पार्ट होता है, मतलब फ्लैशी का एक टाइप मैंने ड्रूप बताया, वो इंपॉर्टेंट है और वही नीट में पूछा जाता है, और ये क्लासिफिकेशन आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, ठीक है। एक होता है बेरी। बेरी क्या होता है, जिसमें अब ड्रूप में तुमने क्या देखा मेरे लाल कि सिर्फ एक ही सीड होता है, बेरी में एक सीड नहीं होता, बेरी में हमेशा एक से ज्यादा सीड होते हैं। जैसे टोमेटो देख लो, गुआवा देख लो, पपाया देख लो, इसमें हमेशा एक से ज्यादा सीड होते हैं, पर फ्लैश उसका खाते हो, उसका भी फ्लैश खाते हो, टमाटर का फ्लैश खाते हो, ठीक है। चलो उसके बाद एक और चीज होता है पेपो, ठीक है। पेपो क्या होता है, जो tricarpellary syncarpous unilocular inferior ovary से डेवलप होता है। इसमें तीन कार्पल होते हैं जो कि आपस में जुड़ जाते हैं और इसमें चैम्बर नहीं होता, इसके ओवरी में एक ही चैम्बर होता है और ओवरी हमेशा इंफीरियर होगी, ठीक है। Epicarp form the skin, mesocarp, endocarp are fleshy and edible. इसका मतलब ये है कि जैसे ड्रूप में था तो एपिकार्प तो आप छिलका तो आप वैसे भी नहीं खाते, उसका छिलका इसका भी नहीं खाते आप, खीरा जो होता है, क्यूकुम्बर फैमिली जितनी है वो सब पोम के अंदर ही आती है, पैपो के अंदर आती है, सॉरी पोम एक और अलग है, तो पैपो के अंदर आती है। छिलका उतार लेते हैं अपन और खाते क्या क्या है, इसके दोनों पार्ट खाते हैं, मीजोकार्प भी खाते हैं और एंडोकार्प भी खाते हैं, ठीक है। क्यूकुम्बर, गॉड, वाटरमेलन, मतलब जितनी कुकुरबिटा फैमिली होती है सब इसकी खाए जाते हैं, मतलब सिर्फ बाहर वाला छिलका उतारो और दे दनादन खाते जाओ, सीड वीड सब दबा लो। चलो एक और होता है पोम। मैंने पोम जो होता है आ, इसको मैंने आपको एक और फ्रूट के एग्जाम्पल के अंदर बताया था जिसे हम कहते हैं फॉल्स फ्रूट, जिसमें हम थैलेमस को भी इन्वॉल्व कर लेते हैं फ्रूट बनाने में। पोम ये सिनकार्पस इंफीरियर ओवरी से डेवलप होता है। सिनकार्पस मतलब ओवरी जुड़ी हुई होगी, पर इसमें कौन इन्वॉल्व होता है, फ्लेशी थैलेमस, ठीक है। ये इनका जो जो सेब आप खाते हो ना, सेब जो आप खा रहे हो, आपका फ्रूट किससे बनता है, ओवरी से बनता है। पर जो आप सेब खा रहे हो, जो पार्ट आप दबा रहे हो, जो आप खा रहे हो, वो वो ओवरी नहीं है, वो थैलेमस है, ठीक है। और जो ओवरी होती है वो उस थैलेमस के अंदर होती है। देखो मैंने डायग्राम लगाया भी है, ठीक है। So swollen fleshy edible is the thalamus. ये फॉल्स फ्रूट होता है। देखो कभी कभी तो लगता है आप उन्हें भगवान है, मैंने बोला था ना अभी आपको थोड़ी देर पहले कि ये फॉल्स फ्रूट में मैंने आपको पढ़ाया ना, कैश्यू, स्ट्रॉबेरी और apple. Example is apple and pear. आओ बेटा एग्जाम देख लो इसका। तो ये जो व्हाइट वाला पार्ट होता है ना, इसको अपन खाते हैं, इसको अपन थैलेमस कहते हैं, ठीक है। ये देखो अगर आप सेब को काटते हैं तो उसमें ना बीज के चारों तरफ ऐसे एक लाइन टाइप का दिखता है, it is called as exocarp. Line के अंदर वाला हिस्सा इज मीजोकार्प और सीड के जस्ट बाहर वाला हिस्सा इज कॉल्ड एज एंडोकार्प, और बीच में होता, फिर उसके अंदर होता है सीड, ठीक है, ओके। और वो पार्ट तो तुम काट के अलग ही कर देता है, तुम तो थैलेमस खाता है। एग्रीगेट फ्रूट कौन सा फ्रूट होता है, जो कि <clears throat> जिसमें मैंने आपको बताया था ना कि एक आदमी था जिसकी चार पत्नियां थीं, चारों पत्नियां प्रेग्नेंट थीं, वो कुएं पर पानी भरने गईं। अब वो अपना बच्चा पैदा करेंगी तो वो एक घर के अंदर पैदा करेंगी, तो उस प्रेग्नेंट ओवरी का जो बच्चा है वो उसका फ्रूट नहीं है, वो उसका फ्रूटलेट है। और जब बहुत सारे फ्रूटलेट मिलते हैं तो एक फ्रूट का फॉर्मेशन होता है। पढ़ाया मैंने आपको, बोलिए, पढ़ाया मैंने आपको, बताया ना मैंने आपको, क्या पढ़ाया इसका एग्जाम्पल, रसबेरी का एग्जाम्पल बताया मैंने आपको, है ना, भूल जाते। चलो फ्रूट फॉर्म फ्रॉम पॉलीकार्पलरी, वो एक से ज्यादा कार्पल, एपोकार्पस, हा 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 हा, ये लाइन भूल गई थी मैं। देखो एक ओवरी और सिनकार्पस ओवरी से कौन सा फ्रूट डेवलप होता है, सिंपल फ्रूट डेवलप होता है। एग्रीगेट फ्रूट कैसे डेवलप होता है मेरे बच्चों, बहुत सारी ओवरी और सब जुड़ी उड़ी नहीं होनी चाहिए, अलग अलग होनी चाहिए, सब अपनी बच्चे खुद पैदा करेंगे, ठीक है। एग्रीगेट और simple fruit born by the apocarpous ovary, ठीक है, और अ सिंगल flower, मतलब एक ओवरी से एक ही बच्चा पैदा होगा, ठीक। एग्रीगेट का स्ट्रॉबेरी और रसबेरी मैंने आपको बताया ही है, ठीक है। चलिए इसका एग्जाम्पल कस्टर्ड एप्पल भी है। चलो multiple composite fruit, multiple composite fruit क्या होता है, जब पूरा पूरा इन्फ्लोरेसेंस ही बन जाए फ्रूट, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने क्या क्या बताया था, मलबरी, पाइनएप्पल, फीकस, फिग, अंजीर वगैरह सब इसके एग्जाम्पल है, फिग, ठीक है। आप देखो इसके, ये जो आपका, जो आप दिखते हो ना, पाइनएप्पल। इसमें देखो fruit from ovaries many flowers, तो बहुत सारा फ्लावर्स मिलकर एक फ्रूट बना दिए, ठीक है। ओके, सब एग्रीगेशन हो गया, डन हो गया। ये समझ में आ गया आपको बच्चों? So we are done with the fruit, so we are done with the fruit, ठीक है। चलिए एक बार क्विक रिवीजन दे देती हूँ आपको, मैंने क्या पढ़ा है। हमने पढ़ा what is the fruit, fruit is the ripened ovary. फिर मैंने आपको बताया क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट। मैंने आपको बताया सबसे पहले कौन सा फ्रूट, मैंने आपको बताया ट्रू फ्रूट जो ओवरी से डेवलप होता है। फिर मैंने बताया फॉल्स फ्रूट जिसमें मैंने आपको बताया थैलेमस भी इन्वॉल्व हो जाता है फ्रूट बनाने में। क्या एग्जाम्पल बताया, कैश्यू, स्ट्रॉबेरी और एप्पल, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया parthenocarpic fruit, a fruit without fertilization, ठीक है, बनाना एंड ग्रेप्स। फिर मैंने एक और क्लासिफिकेशन बताया जिसमें मैंने बताया सिंपल फ्रूट। सिंपल फ्रूट पे एक सिंगल ओवरी, ठीक है, सिंगल ओवरी या सिनकार्पस ओवरी, ठीक है, या यूनिकार्पलरी ओवरी या सिनकार्पस। सिनकार्पस मतलब बहुत सारी ओवरी आपस में जुड़ गई हैं पर ओवरी एक ही, मतलब बीच चैम्बर एक ही बनाती है, it is called as syncarpous ovary, ठीक है। Most of the fruit are simple fruit. Simple fruit के मैंने दो टाइप बताए, एक होता है ड्राई पेरिकार्प और एक होता है फ्लैशी पेरिकार्प। ड्राई पेरिकार्प में यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसके हमने दो पार्ट पढ़े, एक ड्राई डेहिसेंस फ्रूट और एक हमने पढ़ा इनडेहिसेंस फ्रूट। डेहिसेंस के अंदर जो अपने आप फ्रूट फट जाए और सीड लिबरेट हो, कॉटन पढ़ा हम लोगों ने, दालें पढ़ी हम लोगों ने, ग्राम पढ़ा हम लोगों ने, मस्टर्ड पढ़ा हम लोगों ने। और एक ऐसा ड्राई डेहिसेंस फ्रूट होता है जिसमें फ्रूट फटे ना और सीड रहे, जब खुद फोड़ोगे तभी निकलेगा। फ्लैशी पेरिकार्प में तो हमने बहुत सारे टाइप्स पढ़े। पहला हमने पढ़ा ड्रूप जो एग्जाम में आ चुका है, मैंगो एंड कोकोनट। फिर हमने पढ़ा पोम, फिर हमने पढ़ा और क्या पढ़ा यार भूल जा रही हूँ मैं, पोम पढ़ा, बेरीज पढ़ा, ठीक है, ये सारे पढ़े, पोम पढ़ा, बेरीज पढ़ा, एक बार देख लेती हूँ, हाँ पेपो पढ़ा, okay, drupe, mango, coconut, pepo, berries, आपका टोमेटो, गुआवा, पपाया जिसमें बहुत सारे सीड होते हैं, पैपो जिसमें आप सिर्फ छिलका नहीं खाते बाकी सब खा लेते हो उसका, पैपो का कुकुम्बर फैमिली, पोम का एप्पल एंड पियर, ठीक है, और इस ये सारे फॉल्स फ्रूट होते हैं क्योंकि इसका थैलेमस वाला पार्ट खाते हैं आप, थैलेमस इन्वॉल्व है। और एग्रीगेट फ्रूट जिसमें मैंने आपको बताया कि कोई भी ओवरी जुड़ी नहीं होगी, जुड़ी नहीं होगी, उस flower की सारी ओवरीज अलग है, सारी ओवरी अपना फ्रूट बनाएंगी, पर ये फ्रूट जिस एक जगह पर रहेंगे, ठीक है, और सारे एग्रीगेट रहेंगे, एक जगह पे रहेंगे, तो जो छोटे छोटे फ्रूट बने एक पर्टिकुलर ओवरी से, it is called as fruitlet and the group of fruitlet is called as fruit. इसका एग्जाम्पल मैंने आपको क्या क्या बताया बच्चों, इसका एग्जाम्पल मैंने बहुत सारे बताया आपको, स्ट्रॉबेरी, रसबेरी, ठीक है। मल्टीपल कंपोजिट फ्रूट में मैंने आपको पाइनएप्पल का एग्जाम्पल बताया जिसमें पूरा पूरा इन्फ्लोरेसेंस फ्रूट बन जाता है, jackfruit, mulberry, pineapple and fig, ficus, ficus banyan tree का फ्रूट, ठीक है। सो आई होप कि ये कहानी जो मुझे थी समझानी फ्रूट के बारे में, मैंने अच्छे से समझा दी होगी, क्या आना है क्या नहीं आना है। आज जो मैंने पढ़ा है इस टॉपिक से हो सकता है तीन से चार सवाल बन जाए। भूलना मत, एग्जाम्पल याद रखना। कैसे एग्जाम्पल याद रखेंगे, मैंने आपको बताया कि कोई आदमी सीआर बनना <laughs> चाहता है तो उसको एप्पल बहुत ज़्यादा खाना पड़ेगा, तो ये किसका एग्जाम्पल बताया? It is the false fruit का एग्जाम्पल। तो कस्टर्ड एप्पल, रसबेरी, एप्पल्स, ये सब किसके एग्जाम्पल होते हैं? It is the false fruit example, ठीक है। और एग्रीगेट टाइप के जितने भी फ्रूट होते हैं वो ज़्यादातर, अ, जो आपके, अ, इन्फ्लोरेसेंस वाले एग्रीगेट वाले फ्रूट्स जो होते हैं, जिसमें मैंने एक टाइप आपको बताया, उसमें कुछ फ्रूट्स फॉल्स फ्रूट भी होते हैं। सो आई होप कि जो कहानी मुझे थी समझानी फ्रूट के बारे में अच्छे से समझा दी होगी। See you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much and bye bye.